आज का वी लॉग SME Financing पर करेंगें यानि के Small and Medium Enterprises तो जो बैंक से करजों के जुरत पड़ती है उसको थोड़ा सा डिसकास करेंगे इस वी लॉग के पीछे जो मोटिवेशन है इस वज़ा से ये वी लॉग मैं कर रहा हूँ और ये है कि एक अधारा है प्राइम इंस्टिटूट के नाम सा ये पॉलिसी प्राइट सेक्टर का अधारा है जो पॉलिक पॉलिसी में अपनी राय देता है तो इस अधारे ने एक रपोर्ट पबिश की है कि Small and Medium Enterprises को बैंकों से करजे लेने में किस किसम की मुश्किलाग पैदा होती है एक इंटरिस्टिंग रपोर्ट है इसमें डिमांड साइट के कुछ फैक्टर्स जो है उनकी बारे में बात की गई है उसके लावा सप्लाइ साइट के कुछ फैक्टर्स है उनको एनलाइस किया गया है, लेकिन एक चीज ऐसी हाइलाइट की गई है, जिससे ये तमाम फैक्टर्स जिसकी वज़ा से SME को करजे मिलने में मुश्किल होती है, वो पीछे रह जाते हैं, वो बड़े मामूली रह जाते हैं, और ये एक बड़ा फैक्टर है, जिसकी वज़ा से हमारे मुल्क में SME को करजें नहीं मिल सकते हैं, तो उस चीज के बारे में भी थोड़ी सी बात करेंगे, किसी भी एकॉनमी में SME को उस ECONOMY के रिट की हड़ी का आए जाता है, और ये बात पाकिस्तान के लिए भी दुरुस्त है, ये SME को से थोड़ी से लखने होते हैं Micro Enterprises जो हैं, उसकी एक्जामपल ये है कि ये जो रेडी वाला है, वो रेडी पिल लगा के सबसी बेचरे अपना कारोबार कर रहे हैं, वो Micro Enterprises हैं, किसी ने रिक्षा करीच दिया और डिवरी का काम करना शुरू कर दिया, तो ये भी Micro Enterprises की एक्जामपल है, Small और Medium Enterprises थोड़े इसमें कैटेगराइज किया जाता है, पाकिस्तान के अंदर 3 मिलियन से ज्यादा Small and Medium Enterprises मौजून है, तो इनकी जो वाल्यूम है जनी बहुत ज्यादा है पाकिस्तान के इनकी जो पॉंट्रिबूशन है जी टीपूमें वो तक्रीवन 30% इस फीसर से ज्यादा है, लेवर पोर पाकिस्तान के इनकी जो पॉंट्रिबूशन है, पच्छिस फीसद वो Small and Medium Enterprises की तरफ से आरही है, इसकी potential इससे बहुत ज्यादा है, इसी तरह Valuation की बात करें, तो 35 फीसद जो Valuation हो रही है पाकिस्तान के अंदर, वैल्यू एडिट टोरक्स जो हम बना रहे हैं, वो भी Small and Medium Enterprises में होगे, Small and Medium Enterprises की आमियत इससे आरही जादा है कि अभी हमारी environment इतनी conducive ना होने की वज़ा से ये लोग optimal performance दे नहीं सकाए है, और जब ये अपनी optimal performance देना शुरू करेंगे ये 3 million से जादा businesses, तो आप सोचें कि कितनी sustained और high level of growth जो है वो चीज़ की जा सकती है अगर कर्जे के हसूल की बात करें तो मैं हजारों की तादाद में SME से person basis पे direct कर चुका हूँ, मेरा केरियर जादातर SME के गित भी गुमता रहा, उसके लावा बहुत सारी रिपोर्टें इस पे मौझूद हैं जोंके हम पढ़ते रहते हैं तो ये बात तो बड़ी clearly established है कि एक गहर मामूली number of SME जो हैं वो ये समझते हैं कि कर्जे का हसूल उनकी बड़ी जुरूरत है और उनको कर्जे के हसूल में जो मुश्किलात आ रही है वो उनके business की तरक्षी में के रास्ते में एक बड़ी रुपावट है SME इसको कर्जे की जुरूरत पढ़ती की है तो इसमें तीन बुनियादी बज़ुआत हैं जिसके लिए कि SME कर्जे के असूल की कोशिश शुरू करता है पहली वज़ा ये है कि उसको एक बड़ा order मिल गया है कि local demand है या international order है और उसके पास अपने पैसे नहीं है कि उस order की जुरूर याद को पूरा कर सके तो वो फिर जाता है बैंक से करजा लेने के लिए कि वो अपनी raw material खरीद ले को लेपर की fire कर ले बिजली वगएरा के bill पे करके वो production करे उस production को करके वो अपना order जो है उसको पूरा कर सके दूसरी जुरूरत इसमें जो आती है वो आती है जो है वो कोशिश करता है कि उसको अगर करजा मिल जाए तो वो मिशिनरी लाके पनी तक्रीवे लगा सके तीसरा जो जो जुरूरत देखी गई है वो यह देखी गई है कि रहसली को अपनी civil work कर्वाने है जो इनका structure बिल्ड करना है अपनी factory के लिए कोई या की program बनाना है अ तीसरी जुरूरत है SME को दर्जा हासिल करना ही को जुरूरत अब चलते हैं जी हमारे उस topic की तरफ इसके लिए वी लोग हमें किया है वह कौन सा बड़ा factor है जो के SME financing में हेंडर्स create कर रहा है SME इसको परज़े उस factor की वज़ा से नहीं परसागे है और वो factor यह है कि पाचि उसमें से 70% हिसा government को चला जाएगा यानि कि हमारी जो पाकिस्तान की government है इसमें हमारे commercial banks के पास मौझूद जो cash है जो करजों के देने की इसकिमाल करता है उसका 70% हिस्ता हुमारी government नहीं बोरो कर दो जाएगा पाकिस्तान के पास जो लोन देने के लिए total volume मौझूद है हमारे bank के अंदर वो एक बड़ा volume है 21.7 trillion रुपे के गरजाजात हमारे bank दे रहे है इसमें से 70% यानि के 15.2 trillion रुपे जो है यह government नहीं बोरो कर दो और बड़ी मामूली 30% जो रह जाता है उसमें से भी एक बड़ा बनता है यह जो है यह large size companies, blue chip companies, corporations जो है वो उनको चला जाता है तो बड़ी एक छोटी सी इमाँ जो 900 billion, 1 trillion से भी काम बचती है चार फीसद आप कहने जिसके अंदर हमें consumer financing की banks करते हैं यह आप जब गाड़ी के लिए loan लेते हैं और बनानी के लिए credit card के लिए loan लेते हैं तो भी इसमें से होनी है, agriculture financing भी नहीं से होनी है और इसी तरह small and medium enterprises को भी यहीं से करते जाने हैं तो वो 900 million हमें से भी बलके जो SME financing का portfolio वो तो तो 43 billion यह 2% रह जाता है तो कहां पे आपके 3 million businesses, 3 million से ज़्यादा small and medium enterprises और कहां पे कर्ज़र के अंदर उनका जो share है वो सिर्फ 2 पीस है तो इसको कर्जे नहीं मिले वो करकी नहीं कर सकते हैं, अगर historical trend के हमाले से बात करें तो इस situation हमेशा से ऐसा नहीं थी 2006 तक हमारे मुल्क में commercial banks से government कर्जे नहीं लेती हैं, यह हमारे commercial banks से government का का जो zero कर्दाब है, कर्जे नहीं लेती है उसके बाद से government ने commercial banks से गर्जे लेने शुरू किये, बावजूद इसके के commercial banks के पास जो गर्जे देने के लिए liquidity modules है, वो कई गुना बढ़ चुकी है, यानि को size of the pie बहुत जादा increase हो गया, लेकिन उसमें से इतना बड़ा volume जब government कर्जे की शकल में ले जाती है, तो जो पैस इसे available हैं, वो शायद बढ़ने के बावजूद भी बहुत कम और मामूली हैं जो के small and medium enterprises के लिए available हैं, अगर उन दूसरे मुलकों से अपना खिते में जो दूसरे मुलक मभूद है, उन से अपना comparison करें तो GDP के मुकाफले में जो private sector को available lending है, पाकिस्तान में यह 18% से बैसे है, बंगलादेश में यह 45% है और इंडिया में यह 50% है, यानि कि बहुत ज्यादा पैसे private sector के लिए available है बैंकों में, बंगलादेश में और इंडिया में, और पाकिस्तान के लिए हमारे private sector के लिए बड़ी थोड़े पैसे available है, इसका solution इसी चीज़ में है कि government अपने lending को commercial bank से कर करें, लेकिन यह वड़ी खंबलिंग सी सोच है कि क्या हमारी government यह कर भी सकती है, अपनी lending को रिस्ट्रॉक्चर, तो जिस हद तक हमने कर्जे नहीं होएं, क्या यह possible है कि commercial bank से restructure करके, हमको पैसे वाफिस करके, कर्जे जो हैं कि किसी international financial institution से लिए जाएं, तो यह एक स्वाल ह मेरे पर इसका जवाब नहीं है, लेकिन SME financing के वाले से देखा जाए, तो इसके लावा इसका कुई हल भी नहीं है, बैंकों के पास जादा पैसे private checkically available और उसमे से SME को वो target कर ले जाएं, तो जादा effort और जादा मेहनत करें ताके तो उस पैसे को किसी productive इस्तुमार में लगा लगा नहीं है, घाट जादा हिस्तुमार में र१ा जहीं है?